देखिए, आज जो मैं आपको बताने वाला हूं profit and loss, तो उसके लिए आपको ये जो तीन कंडीशंस हैं ये आपको समझनी पड़ेंगी, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो क्या है, आपको ये मालूम होना चाहिए कि क्रय मूल्य जो है, ठीक है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, ठीक, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य। देखिए यहाँ थोड़ा लिखा नहीं रहा सही से, तो ये एडजस्ट कर लीजिएगा, मैं जो बोल रहा हूँ। ये हो गया क्रय मूल्य, ये हो गया आपका विक्रय मूल्य, ठीक है। तो जो पहला कंडीशन है इसके अंदर में, जैसे मान लो आपको क्रय मूल्य दिया गया है दो सौ रुपए, ठीक है। अब आपको क्रय मूल्य यहां पर आपको प्रॉफिट दिया हुआ है तीस परसेंट, ठीक है, और यहां पर आपको बोला जाता है कि विक्रय मूल्य क्या करिए, ज्ञात करिए। तो आपको कैसे ज्ञात करना है विक्रय मूल्य, देखिए बड़ा ही सिंपल सा है। क्रय मूल्य दिया गया है, प्रॉफिट परसेंट दिया गया है आपको, यानी लाभ का प्रतिशत दिया गया है, और विक्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो आपको क्या करना है, देखिए बड़ा ही सिंपल है, दो सौ गुणा, देखिए इसको क्या करना है, जैसे ये क्रय लाभ का जो प्रतिशत दिया है इसको हम सौ प्लस करके लिखेंगे। तो अगर आप ऐसे भी करना चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन फिर से उसको जोड़ना जानना पड़ेगा, इसलिए आप इसको क्या करिए, सीधा सीधा हंड्रेड प्लस करके लिखिए। तो वन थर्टी अपॉन में क्या हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। इसको आप क्या कर दीजिए, कैंसिल, तो ये हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस, तो ये आ जाएगा डायरेक्ट आपका विक्रय मूल्य। क्या आ गया, विक्रय मूल्य कितना हो गया, दो सौ साठ रुपए। तो आप इस प्रकार डायरेक्ट ला सकते हैं, ठीक। अगर आप इसको थर्टी मान के करेंगे तो फिर यहाँ पर आएगा सिक्सटी, फिर आपको ये दो सौ प्लस करना पड़ेगा, फिर आएगा आपका विक्रय मूल्य। इसलिए आप यहाँ पर डायरेक्ट वन थर्टी करके कर दीजिए। अगर हानि प्रतिशत दिया है तो इसको क्या करेंगे, सौ में से तीस आपको कम कर कर यहाँ से निकालना है, ठीक है। वो भी मैं कंडीशन आपको बताऊंगा एग्जाम में, अभी क्वेश्चन करेंगे तब। अब इसके अंदर दूसरा कंडीशन देखिए, फिर यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, क्रय मूल्य दिया गया है, और यहाँ पर क्या दिया गया है, विक्रय मूल्य दिया गया है, ठीक। अब यहाँ पर बोलता है कि क्रय मूल्य जो है वो है एक सौ पचास, ठीक है। अभी यहाँ लाभ का प्रतिशत प्रतिशत कुछ नहीं दिया गया है, और यहाँ पर विक्रय मूल्य दिया गया है एक सौ अस्सी। अब आपको निकालना है प्रॉफिट, ठीक है, परसेंटेज में। तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहली बात है कि अगर क्रय मूल्य विक्रय मूल्य, तो दोनों का डिफरेंस क्या होता है, लाभ और हानि होता है, ठीक है। दोनों में जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, लाभ और हानि। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखिए, एक सौ अस्सी एक सौ पचास में डिफरेंस कितने का है, तीस का है, ठीक है। अब मेरे को निकालना है परसेंटेज में, प्रॉफिट परसेंटेज में। प्रॉफिट परसेंटेज में कैसे निकाला जाता है वो एकदम ध्यान से देखिएगा। हर चीज जो भी होगा वो होगा क्रय मूल्य से। क्रय मूल्य को कॉस्ट प्राइस कहते हैं, ठीक है। तो जो भी कुछ होगा, जहां से भी परसेंटेज निकाला जाएगा वो यहीं से निकाला जाएगा, इससे नहीं निकालते हैं परसेंटेज। परसेंटेज किससे निकालते हैं, इससे। तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, बटा में हमेशा ये वाला आएगा क्रय मूल्य, एकदम रट डालिए, ठीक है, कि तीस बटा क्या हो जाएगा एक सौ पचास। अब इंटू में प्रॉफिट निकालना है परसेंटेज में, तो क्या हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। अब इसको आप जब निकालेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, तीन एकम तीन, तीन पंच पंद्रह, पांच एकम और पांच बीसम, ठीक है। तो कितना हो गया ये बीस प्रतिशत। तो इस प्रकार आपका ये सेकंड कंडीशन हो गया। पहला कंडीशन आपने देखा, दूसरा कंडीशन आपने देखा, प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालते हैं, किसको बेस लेते हैं, तो इसको बेस लेकर ही निकालते हैं, जिसको हम क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस कहते हैं, ठीक है। तीसरा कंडीशन देखिए, क्योंकि इन्हीं कंडीशन पर आपके बेसिक्स टिके हुए हैं, ठीक है। यहां पर दिया गया है क्रय मूल्य, कोई फॉर्मूला का यूज नहीं कर रहे हैं हम, यहां पर दिया है विक्रय मूल्य। अब क्रय मूल्य हमको नहीं मालूम, क्रय मूल्य हमको निकालना है, एक्स दे दिया गया है, यहां पर दिया गया है प्रॉफिट परसेंट ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। विक्रय मूल्य दिया गया है हमको 120। अब हमको निकालना है क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, ये हो जाएगा x into, अगर यहां पर प्रॉफिट लाभ दिया गया है प्रतिशत में तो हम इसको 120 कर देंगे, अगर हानि दिया गया है तो हम इसको क्या कर देंगे 80। क्यों कर देंगे, क्योंकि हानि दिया गया है, लाभ दिया गया है तो हम इसको बढ़ा लेंगे 100 से, ठीक है। तो अभी मान लो यहाँ हमको लाभ दिया गया है, ये हो जाएगा 120, यहाँ हो जाएगा 100, यहाँ पर हो जाएगा 120। अब इसको निकालना है तो इसको इधर ले आइए, ये हो जाएगा 100, ये हो जाएगा 120, ये 120 से 120 कट जाएगा, तो x बराबर कितना आ जाएगा 100, तो ये हो जाएगा हमारा क्रय मूल्य। ये तीन कंडीशन जब अगर आप सीख जाते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, आप पूरा प्रॉफिट एंड लॉस बड़े ही आसानी से कर सकते हैं, यानी कि लाभ और हानि बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अब मैं जब इसके बारे में कुछ समझाऊंगा तो आप उसको अच्छे से समझ लीजिएगा। देखिए जैसे लाभ और हानि, क्रय मूल्य होता क्या है, अभी मैंने आपको बताया, कोई भी वस्तु जिस मूल्य पर खरीदी जाती है तो उस मूल्य को उस वस्तु का लागत मूल्य या क्रय मूल्य कहते हैं, ठीक है। विक्रय मूल्य क्या होता है, तो कोई भी वस्तु जिस मूल्य पर बेची जाती है तो उस मूल्य को उस वस्तु का क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य, ठीक। लाभ क्या होता है, जब किसी वस्तु का विक्रय मूल्य जो होता है वो क्रय मूल्य से अधिक हो जाता है तो उस वस्तु पर उसका लाभ होता है, ठीक है। लाभ बराबर क्या होता है, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, अभी मैंने आपको बता दिया ये। हानि क्या होता है, जब किसी वस्तु का क्रय मूल्य वस्तु के विक्रय मूल्य से अधिक होता है, यानी क्रय मूल्य जो होता है विक्रय मूल्य से अधिक हो जाता है, तो उस कंडीशन पर क्या होता है, हानि होता है। हानि बराबर भी क्या होता है, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। ये सिंपल सी चीज थी, इसको याद कर लीजिएगा। अब देखिए प्रश्न है ये, देखिए जो मैंने अभी तीन कंडीशन आपको समझाया वहां से अब प्रश्न बनाते हैं। तो प्रश्न दिया गया है, यदि एक किताब का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य दिया गया है पंद्रह रुपए तथा विक्रय मूल्य दिया गया है चालीस रुपए, तो उस पर होने वाला होने वाला लाभ प्रतिशत की गणना करना है। देखिए अब क्रय मूल्य जो है ये दिया गया है पंद्रह और जो विक्रय मूल्य दिया गया है ये दिया गया है चालीस। यहां पर आपको साफ साफ डिफरेंस दिखता है कि क्रय मूल्य से अधिक क्या है, विक्रय मूल्य, तो क्या हो गया यहाँ पर लाभ हो गया। तो लाभ कितने का हो गया, पच्चीस रुपए का, ठीक है। कितने रुपए का लाभ हो गया, पच्चीस रुपए का। देखिए यहाँ पर निकाल लिए पच्चीस रुपए का लाभ हो गया। लाभ को प्रतिशत में व्यक्त करना है, ठीक है, तो लाभ को प्रतिशत निकालना, देखिए यहाँ पर लिखा गया लाभ का प्रतिशत, तो लाभ का प्रतिशत कैसे निकालेंगे, अभी मैंने आपको पहला कंडीशन समझाया था। देखिए कंडीशन वन, तो क्रय मूल्य यहां पर क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य। अब देखिए क्रय मूल्य कितना दिया गया है पंद्रह, विक्रय मूल्य कितना दिया गया है चालीस, ठीक है। अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, पच्चीस। अभी मैंने आपको वहां पर बताया था कि बेस क्या होता है हमेशा, जो बेस होता है वो क्या होता है हमेशा क्रय मूल्य। तो इसका बेस क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा पंद्रह, ठीक है। अब इंटू क्या हो जाएगा हंड्रेड। अब आपको क्या करना है, इसको क्या करना है, कटाना है, ठीक है। तो पांच तिया पंद्रह, पांच पंचे क्या होता है पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड और अपॉन में हो जाएगा थ्री। जब आप इसको निकालेंगे तो इसका परसेंटेज कितना आएगा, one six six point six percent, ठीक। क्वेश्चन समझ में आया। देखिए यहाँ पर निकलेगा क्रय मूल्य पंद्रह रुपए, विक्रय मूल्य चालीस रुपए, तो दोनों के बीच का डिफरेंस जो निकलेगा वो आ जाएगा इनका लाभ। लाभ कितना आ गया पच्चीस। अब लाभ को प्रतिशत में कैसे व्यक्त करते हैं, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि हमेशा सीपी यानी कॉस्ट प्राइस से ही क्या निकलता है, कॉस्ट प्राइस ही क्या होता है, बेस होता है। इसका बेस क्या होगा हमेशा ये, तो पच्चीस बटा पंद्रह इंटू हंड्रेड, तो क्या हो जाएगा वन सिक्स सिक्स परसेंट में आपका आ जाएगा लाभ का प्रतिशत। तो ये हो गया आपका पहला प्रश्न। दूसरे प्रश्न की तरफ आइए। दूसरा प्रश्न बोलता है कि यदि एक किताब का क्रय मूल्य एक सौ पचास रुपए है, कितना है एक सौ पचास रुपए, विक्रय मूल्य दिया गया है one thirty seven point zero rupees, ठीक है। तो यहां पर होने वाली हानि का प्रतिशत गणना करिए, ठीक है। हानि का जो प्रतिशत है उसका जो है गणना करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे हानि के प्रतिशत का गणना, तो देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, इसको अभी मत देखिए, यहां पर मैं आपको बताता हूं। फिर से वही हमको करना है कि यहां पर जो करना है क्रय मूल्य, फिर यहां पर करना है हमको विक्रय मूल्य, ठीक। क्रय मूल्य कितना दिया गया है 150, विक्रय मूल्य कितना दिया गया है 137.50। इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, अब इसको और इसको माइनस करेंगे तो आपका आएगा 12.50, ठीक है। ये तो आ गया हम दोनों का, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो। अब यहाँ पर दिया गया है कि उस पर होने वाली प्रतिशत की गणना कीजिए, प्रतिशत में गणना करना है, इतना तो हमको दिख गया क्या है रुपए, ठीक है। लेकिन अब इसको प्रतिशत में गणना करने के लिए क्या करेंगे, हमेशा बेस क्या होता है, ये वाला जो सीपी है जो क्रय मूल्य है वो क्या हो जाएगा बेस, तो यहाँ हो जाएगा 12.50 अपॉन में बेस क्या हो गया 150 इंटू हंड्रेड, तो जिससे क्या निकल जाएगा प्रतिशत में ये निकल कर आ जाएगा। अब जब इसको कटाएंगे तो आपका प्रतिशत निकल कर आएगा 8.33 प्रतिशत। तो ये हो गया प्रतिशत निकालना। और हमेशा यही पूछेगा, ये नहीं पूछेगा कि आपको कितना हानि हुआ, क्योंकि ये तो आप ऐसे निकाल लेंगे माइनस करके। आपको पूछेगा परसेंटेज में, तो परसेंटेज निकालने के लिए आपको जो बेस बनाना है वो क्या होगा, क्रय मूल्य ही बेस होगा। तो इस प्रकार आपको इस प्रश्न को करना है, ठीक है। कोई फॉर्मूला वॉर्मूला यूज नहीं कर रहे हैं, बस इन्हीं जो तीन कंडीशन बताए हैं उन तीनों कंडीशन पर भी क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन पूछता है कि एक कुर्सी जो चार सौ सत्तर रुपए में खरीदा जाता है, कितने में खरीदा जाता है, चार सौ सत्तर रुपए में, दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाता है, तो कुर्सी का विक्रय मूल्य ज्ञात करिए। कुर्सी का विक्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्रय मूल्य यहाँ पर जो है वो दिया गया है, यहाँ पर क्या दिया गया है, विक्रय मूल्य दिया गया है, ठीक है, नहीं दिया गया है, निकालना है विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य कितना दिया गया है, क्रय मूल्य दिया गया है चार सौ सत्तर रुपए। यहाँ पर आइए, लाभ प्रतिशत कितना दिया गया है, दस प्रतिशत लाभ दिया गया है। विक्रय मूल्य जो है वो क्या है, एक्स है, ठीक है।
यह है। तो क्या करेंगे यहाँ पर 470 इंटू, मैंने क्या कहा था, अगर 10 प्रतिशत लाभ में बेच रहा है तो लाभ क्या करेंगे, ऐड कर देंगे 100 में, तो ये हो जाएगा इतना। अब इससे निकल जाएगा विक्रय मूल्य। जैसे आप, ठीक है, ये शून्य से ये शून्य कट गया, ये शून्य से ये शून्य कट गया, ठीक है। अब इसका आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा ये पांच सौ सत्रह रुपए, ठीक है, पांच सौ सत्रह रुपए इसका आ जाएगा विक्रय मूल्य। आप इंटू करके देख लीजिएगा, ठीक है, तो आपका इंटू करके इसको करेंगे तो आपका आ जाएगा पांच सौ सत्रह रुपए। बड़ा ही सिंपल है, विक्रय मूल्य निकल कर आ गया, ठीक है। कुछ फार्मूला याद करने की जरूरत नहीं, बस यहाँ एक क्रय मूल्य देखना है, यहाँ एक विक्रय मूल्य देखना है, और यहाँ पर लाभ का प्रतिशत देखना है या लाभ का हानि देखना है या हानि का प्रतिशत देखना है, बस इसके अलावा कुछ नहीं करना। और ये बड़े सिंपल से आपके आंसर निकल कर आ जाएंगे। चौथा प्रश्न की तरफ आइए, फिर से वही प्रश्न है कि एक व्यक्ति एक मेज चार सौ बीस रुपए में खरीदता है, उसे पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेच दिया जाता है, तो मेज का विक्रय मूल्य ज्ञात करिए। फिर से मैं यहाँ क्या लिखूंगा, क्रय मूल्य, फिर यहाँ क्या लिखूंगा, विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य जो दिया गया है वो दिया गया है चार सौ बीस रुपए, और यहाँ पर प्रतिशत दिया गया है हानि का, वो दिया गया है पंद्रह प्रतिशत। पूछा जाता है विक्रय मूल्य क्या होगा। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से समझिएगा, ये है चार सौ बीस रुपए इंटू पंद्रह प्रतिशत हानि दिया गया, तो सौ में पंद्रह प्रतिशत आपको क्या करना है, माइनस करना है। तो सौ में आप जब पंद्रह प्रतिशत माइनस करेंगे तो यहाँ जाएगा पचासी। क्यों किए, क्योंकि हानि है, लाभ होता है तो प्लस करते हैं, हानि होता है तो माइनस करते हैं, बस इतना याद रखना है आपको। यहाँ पर आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको कटा कर कटा देना है, कटाने के बाद में आ जाएगा आपका आंसर थ्री फिफ्टी सेवन रुपीज, ठीक है। तो ये हो जाएगा विक्रय मूल्य, ठीक। आप इसको कटा सकते हैं, कटाना चाहें तो ऐसे करके कटा सकते हैं, ठीक है। तो आप कटने के बाद में आपका आ जाएगा आंसर थ्री फिफ्टी सेवन। बस इतना ही ध्यान रखना है कि जब भी हानि का परसेंटेज दिया गया तो उसको सौ में से कम कर दीजिएगा, और लाभ का प्रतिशत दिया गया तो उसको सौ से बढ़ाकर लिखिएगा, तो आपका डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया चार प्रश्न। पांचवें प्रश्न की तरफ आइए। यहाँ पर दिया गया है कि चार सौ नहीं, एक कुर्सी को पांच सौ सत्रह रुपए में बेचने पर दस प्रतिशत का लाभ होता है, तो बताइए कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा। फिर से वही क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर हमको क्या लिखना है, क्रय मूल्य, फिर यहाँ हमको लिखना है विक्रय मूल्य, ठीक है। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य लिखना है। क्या दिया गया है, एक कुर्सी को सात, एक कुर्सी को पांच सौ सत्रह पर बेचने पर दस प्रतिशत का लाभ होता है, तो बताइए कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा। क्रय मूल्य कितना होगा, तो क्रय मूल्य एक्स होगा। दस प्रतिशत लाभ पर बेचने पर तो दस प्रतिशत यहाँ पर होगा। कितने में बेचा है, तो पांच सौ सत्रह रुपए में बेचा है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, x into दस प्रतिशत का लाभ है तो one one ten upon hundred is equal to हो जाएगा फाइव, पांच सौ सत्रह। अब इसको आपको निकालना है तो ये पलट कर यहाँ हो जाएगा इतना, ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको कर देना है कट। ठीक है, कट करने के बाद में आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा, ये देखिए ये हो जाएगा फाइव सेवन वन ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ नीचे ग्यारह हो जाएगा, और इसको जब आप कटाओगे तो आ जाएगा चार सौ सत्तर रुपए। ठीक है, कितना आ जाएगा चार सौ सत्तर रुपए। तो क्या हो गया, क्रय मूल्य निकल कर आ गया चार सौ सत्तर, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, बड़ा ही सिंपल है, बस ये तीन चीजें याद रखना है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य निकालने के लिए बोल रहा है तो क्रय एक्स हो गया, टेन प्रतिशत यानी दस प्रतिशत क्या हो रहा है लाभ, तो दस प्रतिशत यहाँ लिख दिया, विक्रय मूल्य दिया गया तो यहाँ लिख दिया है। ठीक है, एक्स ये है, ये दस प्रतिशत क्या है लाभ है, तो इसको बढ़ाकर लिख दिया, उसके बाद में यहाँ ये लिख दिया, बस सिंपल सा है, उसको निकाल लेना है। फिर आ जाइए छठवें प्रश्न की तरफ। छठवां प्रश्न भी उसी प्रकार है कुछ। राम ने घड़ी तीन सौ छिहत्तर में बेची। अब यहाँ पर देखिए क्रय मूल्य जो है वो है, फिर यहाँ पर जो है विक्रय मूल्य है। अब यहाँ पर क्या है, लाभ का प्रतिशत कितना दिया गया है, यानी हानि का जो प्रतिशत दिया गया, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, छह प्रतिशत हानि हुई, तो हानि का मतलब है छह परसेंट हानि हो गया। क्रय मूल्य निकालना है, ठीक है, विक्रय मूल्य कितना दिया गया है, तीन सौ छिहत्तर रुपए दिया गया है। ठीक, छह परसेंट की हानि हुई तो सौ में छह प्रतिशत को क्या कर दीजिए माइनस, तो क्या हो गया नाइन्टी फोर। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स इंटू नाइन्टी फोर बटा हंड्रेड बराबर में कितना है तीन सौ छिहत्तर, तो ये हो जाएगा इंटू, ये हो जाएगा हंड्रेड ऊपर, ये हो जाएगा नाइन्टी फोर नीचे, नाइन्टी फोर एकम नाइन्टी फोर, और ये होता है चार में कट जाता है, तो इसका आंसर आ जाएगा चार सौ रुपए जो है घड़ी का।